संविधान के स्रोत, यानी कि जो भारत का संविधान है, उसमें बहुत सारे देशों के संविधान से कुछ बातें ली गई हैं और वो कौन कौन सी बातें ली गई हैं उसके बारे में हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे, जिसका नाम है संविधान के स्रोत। तो सबसे पहला जो देश है उसका नाम है अमेरिका, यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका। अमेरिका के संविधान के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं। पहली कि विश्व का पहला लिखित संविधान किसका है? अमेरिका का। संविधान दो प्रकार के होते हैं, एक होता है लिखित संविधान यानी कि रिटर्न और एक होता है अलिखित संविधान यानी कि अनरिटन। तो जो अमेरिका का संविधान है वो क्या है? लिखित संविधान है। दूसरा क्वेश्चन बनता है कि विश्व का सबसे छोटा संविधान किस देश का है? तो अमेरिका का, यानी कि अमेरिका का जो संविधान है वो बहुत ज़्यादा छोटा है और इसमें टोटल कितने अनुच्छेद हैं? तो इसमें टोटल सात अनुच्छेद हैं। जबकि जो भारत का संविधान है वो विश्व का सबसे बड़ा संविधान है और इसमें तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं। अमेरिका के संविधान से कौन कौन सी बातें हैं जो भारत के संविधान में ऐड की गई हैं? तो पहली है मौलिक अधिकार। अगर क्वेश्चन ये आता है कि मौलिक अधिकार किस देश यानी किस जो संविधान में ऐड किए गए हैं वो किस देश से लिए गए हैं, तो आपका आंसर आएगा संयुक्त राज्य अमेरिका। मौलिक अधिकार अमेरिका से लिए गए हैं। इसके साथ ही न्यायिक पुनरावलोकन, ये जो है ये भी क्या है, अमेरिका से लिया गया है। इस प्रावधान में क्या है कि अगर न्यायालय के द्वारा कोई निर्णय दिया जाता है या संसद के द्वारा कोई कानून बनाया जाता है और अगर वो संवैधानिक दृष्टि से सही नहीं है तो जो न्यायालय है वो उस कानून की पुनः जांच कर सकती है। इसे कहते हैं न्यायिक पुनरावलोकन। इसके बाद आगे और क्या लिया गया है, तो संविधान की सर्वोच्चता, कि जो संविधान है वो सर्वोच्च है, ये बात कहाँ से ली गई है, तो ये भी संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से ली गई है। इसके अलावा राष्ट्रपति है जो उसको किस प्रक्रिया के द्वारा हटाया जाएगा, यानी कि भारत में राष्ट्रपति को किस प्रक्रिया के द्वारा हटाया जाता है, महाभियोग के द्वारा। तो ये जो महाभियोग की प्रक्रिया है ये भी कहाँ से ली गई है, संयुक्त राज्य अमेरिका से। भारत के संविधान में राष्ट्रपति को हटाने के लिए महाभियोग लगाया जाता है, ये किस अनुच्छेद में कहा गया है, तो इसका आंसर आएगा अनुच्छेद 61। 61 में महाभियोग की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है कि महाभियोग राष्ट्रपति पर किस प्रकार से लगाया जाता है। तो ये जो चार बातें हैं ये कहाँ से ली गई हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से। इसके बाद अगला देश है ब्रिटेन। ब्रिटेन के संविधान से कौन कौन सी बातें ली गई हैं, इसको पढ़ने से पहले हम ब्रिटेन के संविधान के बारे में पढ़ेंगे। तो जिस तरीके से लिखित संविधान का उदाहरण अमेरिका है, वैसे ही अलिखित संविधान यानी कि अनरिटन जो संविधान है उसका एग्जाम्पल कौन है, ब्रिटेन। ब्रिटेन का जो संविधान है वो क्या है, लचीला संविधान है। तो ब्रिटेन के संविधान से कौन कौन सी बातें ली गई हैं, तो सबसे पहले ली गई हैं संसदीय प्रणाली, कि भारत में जो संसदीय प्रणाली है वो कहाँ से ली गई है, ब्रिटेन से। संसदीय प्रणाली में क्या होता है कि जो कार्यपालिका होती है वो दो प्रकार की होती है, एक होती है वास्तविक और एक होती है यानी नाम मात्र की कार्यपालिका। वास्तविक जो कार्यपालिका है उसका अध्यक्ष होता है प्रधानमंत्री प्लस मंत्रिमंडल, और जो नाम मात्र की कार्यपालिका होती है उसके अध्यक्ष होते हैं राष्ट्रपति। तो जो संसदीय प्रणाली है वो कहाँ से ली गई है? ब्रिटेन से। इसके साथ ही ब्रिटेन के संविधान से और क्या लिया गया है? तो विधि का शासन, यानी कि भारत में जो सर्वोच्च है वो किसे कहते हैं? विधि को, यानी कि कानून को सर्वोच्च बनाया गया है, ठीक है। तो ये जो विधि का शासन है ये कहाँ से लिया गया है? ब्रिटेन से। इसके अलावा जो मंत्रिमंडल की व्यवस्था है वो भी कहाँ से ली गई है? ब्रिटेन के संविधान से। मंत्रिमंडल की व्यवस्था। इसके अलावा एक खरी नागरिकता, यानी कि एकल नागरिकता का जो प्रावधान है वो भी कहाँ से लिया गया है? ब्रिटेन के संविधान से। अगर आपका क्वेश्चन ये आता है कि भारत में जो नागरिकता है वो किस प्रकार की है, या फिर भारत के जो नागरिक हैं उन्हें कौन सी नागरिकता प्रदान है, तो एकल नागरिकता, यानी कि जो भारत के नागरिक हैं वो ये कहेंगे कि हम भारतीय हैं। जबकि जो अमेरिका है वहाँ पर क्या है? दोहरी नागरिकता है, यानी कि एक तो वो कहेंगे कि हम अमेरिकन्स हैं क्योंकि वो अमेरिका में रहते हैं, प्लस वो जिस राज्य में रहते हैं उस राज्य की भी क्या है, उन्हें नागरिकता प्राप्त होती है। तो अमेरिका के संविधान में दोहरी नागरिकता है और ब्रिटेन के संविधान में एकल नागरिकता है। और जो भारत का संविधान है उसने एकल नागरिकता का प्रावधान लिया हुआ है, और ये कहाँ से लिया है? ब्रिटेन से। इसके बाद जो अगला राज्य, अगला देश है वो है आयरलैंड। आयरलैंड से जो बात ली गई है वो है राज्य के नीति निर्देशक तत्व। राज्य के नीति निर्देशक तत्व, ये जो बात है ये कहाँ से ली गई है? आयरलैंड से, और ये काफी बार क्वेश्चन में पूछा भी जाता है। भारत के संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व का जो उल्लेख है वो किस भाग में किया गया है? तो भाग चार में, और अनुच्छेद अठतीस से लेकर अनुच्छेद इक्यावन के बीच में किया गया है। इसके अलावा आयरलैंड से क्या बात ली गई थी? तो जो राष्ट्रपति है वो संसद यानी कि लोकसभा प्लस राज्यसभा में अपने द्वारा कुछ सदस्यों का मनोनयन करता है। जैसे कि वो लोकसभा में दो सदस्यों का मनोनयन करता है और राज्यसभा में बारह सदस्यों का मनोनयन करता है। तो राज्यसभा में जो राष्ट्रपति बारह सदस्यों का मनोनयन करता है, ये जो बात है ये कहाँ से ली गई है? आयरलैंड से। तो राज्यसभा में सदस्यों के मनोनयन की व्यवस्था। आयरलैंड से दो बातें ली गई हैं, एक राज्य के नीति निर्देशक तत्व, सेकंड राज्यसभा में सदस्यों के मनोनयन का प्रावधान जो कि राष्ट्रपति यानी कि राज्यसभा में बारह सदस्यों का मनोनयन करता है। तो ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है। इसके बाद अगला जो देश है उसका नाम है दक्षिण अफ्रीका।
दक्षिण अफ्रीका से क्या बात ली गई थी? तो दक्षिण अफ्रीका है जो उसमें से संविधान में किस प्रकार से संशोधन किया जाएगा, ये जो प्रावधान है वो लिया गया था दक्षिण अफ्रीका के संविधान से। तो संविधान में संशोधन। तो भारत का कौन सा अनुच्छेद है जिसमें संविधान में संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है? तो आपका आंसर आएगा अनुच्छेद 368। इसके बाद जो अगला देश है, अगला है रूस। तो रूस से क्या लिया गया है? मूल कर्तव्य। तो आपका क्वेश्चन अगर ये आए कि मूल कर्तव्य है जो भारत के संविधान में किस किस देश के संविधान से लिया गया है, तो आपका आंसर आएगा रूस से। और भारत के संविधान में मूल कर्तव्य का उल्लेख कौन से भाग में किया गया है? तो भाग चार कै में। और अगर अनुच्छेद पूछा जाए तो अनुच्छेद इक्यावन कै। और ये मूल कर्तव्य कब जोड़े गए थे? तो इसका आंसर आएगा बयालीसवां संविधान संशोधन। और बयालीसवां संविधान संशोधन कब किया गया था? तो इसका आंसर है 1976 में। इसके बाद जो अगला देश है, उसका नाम है कनाडा। तो अब कनाडा से कौन कौन सी बातें ली गई हैं कनाडा के संविधान से? तो पहली जो बात है वो है अवशिष्ट सूची। तो आपको कल अनुसूचियाँ पढ़ाई थी जिसमें आपको बताया था कि अनुसूचियाँ तीन प्रकार की होती हैं। एक होती है संघ सूची जिस पर कानून कौन बनाता है? केंद्र सरकार। एक है राज्य सूची जिस पर कानून राज्य सरकार बनाती है। एक है समवर्ती सूची जिस पर जो कानून बनाने का अधिकार केंद्र सरकार प्लस राज्य सरकार को होता है। अब जो अवशिष्ट सूची है, यानी कि कुछ ऐसे विषय हैं जो इन तीनों ही सूचियों में शामिल नहीं है, और इस सूची में जो भी विषय हैं इन पर कानून बनाने का अधिकार किसके पास है? तो इस पर कानून कौन बनाएगा? केंद्र सरकार। तो ये जो बात है ये कहाँ से ली गई है? कनाडा से। इसके बाद अगली क्या बात ली गई है? संघात्मक शासन व्यवस्था। संघात्मक शासन व्यवस्था कनाडा से ली गई है और इस व्यवस्था में क्या होता है कि जो केंद्र सरकार व राज्य सरकार है, इनको कुछ अधिकार शक्तियाँ दी जाती हैं। एक होती है एकात्मक शासन व्यवस्था और एक होती है संघात्मक। एकात्मक में सारी शक्तियाँ केंद्र सरकार के पास होती है, बट संघात्मक में केंद्र सरकार के पास भी शक्तियाँ होती हैं और राज्य सरकार के पास भी शक्तियाँ होती हैं। इसके अलावा क्या बात ली गई है? तो इसमें शक्ति का विभाजन केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच में होता है, यही ली गई है शक्ति का विभाजन। इसके बाद जो अगला देश है उसका नाम है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया से क्या बात ली गई है? तो यहाँ पर हमने अपशिष्ट सूची है जो वो कहाँ से ली थी? कनाडा के संविधान से। तो जो ऑस्ट्रेलिया है वहाँ से ली गई थी समवर्ती सूची।
तो समवर्ती सूची का जो प्रावधान है वो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। इसके साथ ही संविधान में यानी कि अगर कोई कानून संसद के द्वारा बनाया जाता है तो कभी कभी कुछ ऐसे कानून होते हैं जिस पर क्या है, संयुक्त बैठक होती है, यानी कि संयुक्त अधिवेशन होता है। तो ये जो संयुक्त अधिवेशन है, ये प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो इसका आंसर है ऑस्ट्रेलिया से। और संयुक्त अधिवेशन के बारे में भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेख है? तो इसका आंसर आएगा 108 इसके बाद जो अगला देश है, उसका नाम है जर्मनी। जर्मनी के संविधान से क्या बात ली गई है? तो जर्मनी के संविधान से, यानी कि जब देश में आपातकाल लग जाता है तो आपातकाल में मौलिक अधिकार हैं जो, वो कुछ कम कर दिए जाते हैं। तो मौलिक अधिकार के संबंध में जो भी भारत के संविधान में बातें कही गई है कि आपातकाल के समय में मौलिक अधिकार कौन कौन से निलंबित होंगे, किस तरीके से मौलिक अधिकार कम होंगे तो इसका उल्लेख है जो वो यानी कि जर्मनी के संविधान से लिया गया है। इसके बाद जो लास्ट है उसका नाम है फ्रांस। फ्रांस के संविधान से क्या लिया गया है? तो स्वतंत्रता, समानता, जिसे कहीं कहीं समता भी लिखा हुआ है, बंधुत्व व गणतंत्र। ये जो चार बातें हैं ये कहाँ से ली गई हैं? तो ये फ्रांस के संविधान से ली गई हैं। इस प्रकार से जो नौ देश हैं, नौ देश के संविधान से भारत के संविधान में ये सारी बातें ऐड की गई हैं। तो कभी-कभी ये बात कही जाती है कि भारत का जो संविधान है उसमें अन्य देशों के संविधान की नकल की गई है, जिस कारण भारत के जो संविधान को उधार का संविधान भी कहते हैं। बट ये जो स्टेटमेंट है ये रॉन्ग है, क्योंकि भारत के संविधान ने अन्य देशों के संविधान की कुछ बातें तो ली हैं, बट इन बातों को भारत के संविधान में भारत के दृष्टिकोण के अकॉर्डिंग ऐड किया गया है, सेम टू सेम वैसा नहीं लगाया गया है। तो ये जो संविधान के स्रोत हैं, I hope आपको ये समझ में आ गए होंगे। अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आपका जो डाउट है वो दूर कर दिया जाएगा। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो please like my video, subscribe my channel. Thank you friends for watching my video. Thank you.